जो दो साल पहले 14 नवंबर 2016 को गाजीपुर आए थे। सन बासठ से यहाँ के लोगों की जो आकांक्षा थी, तारीघाट गाजीपुर मऊ रेलखंड, उसकी आधारशिला रखी थी और गाजीपुर घाट स्टेशन पर जो पेरिसेबल कार्गो बना है उसको लोकार्पित किया था माननीय प्रधानमंत्री जी ने किसानों को। और मैं प्रधानमंत्री जी कहना चाहता हूं कि आज उस पेरिसेबल कार्गो के कारण गाजीपुर के अनेक किसानों की हरी मिर्च और हरी मटर दुबई जाकर बिक रही है और उन्हें अच्छी कीमत मिल रही है। इसलिए मैं गाजीपुर के किसानों की ओर से आपके प्रति हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। मित्रों, जो परियोजना शुरू किया था प्रधानमंत्री जी ने, उस दिन मैंने कहा था कि आजादी के बाद गंगा नदी पर जितने भी रेल कम रोड ब्रिज बने हैं न्यूनतम 10 वर्ष लगे हैं। ये देश का पहला रेल कम रोड ब्रिज होगा जो साढ़े तीन वर्ष में बनेगा। मैं प्रधानमंत्री जी आपके ध्यान में लाना चाहता हूं कि जिस गति से काम हो रहा है आपके निर्देश पर, यह रेल कम रोड ब्रिज 14 नवंबर 2016 को आप आए थे, 14 नवंबर 2019 के पहले बना करके भारतीय रेल पूर्वांचल के लोगों को सुपुर्द करने जा रही। पूर्वांचल के लोगों को एक वैकल्पिक मार्ग रेलवे का दिल्ली और कलकत्ता जाने के लिए उपलब्ध होगा। मित्रों, मैं कहना चाहता हूं, चुनाव के दौरान मैं एक बात कहता था कि यह पूर्वांचल का सौभाग्य है कि आदरणीय नरेंद्र मोदी जी वाराणसी से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं और उसका परिणाम आज पूर्वी uttar pradesh के लोग देख रहे हैं। सामान्य रूप से भारत सरकार की ओर से पूरा का पूरा पूर्वी uttar pradesh उपेक्षित रहा है। यह पहली सरकार है जो आज अट्ठासी हजार करोड़ की परियोजनाएं हाईवे और रेल लाइन की केवल पूर्वी uttar pradesh में पिछले साढ़े चार वर्षों में चल रही है। एक रेल खंड नहीं है पूर्वी uttar pradesh का जिसका दोहरीकरण और विद्युतीकरण नहीं हो रहा। एक इंच मीटर गेज रेल खंड आज पूर्वी uttar pradesh में नहीं है, तो इसका श्रेय देश के सम्माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी को जाता है। मित्रों, चाहे वह गोरखपुर में बनने वाला एम्स हो या 23 वर्ष से बंद पड़े हुए यूरिया के संयंत्र का निर्माण हो या हिंदू विश्वविद्यालय में जो चिकित्सा विज्ञान संस्थान है और सर सुंदरलाल चिकित्सालय है, मैं जब पढ़ता था वहां तब भी ये मांग उठती थी कि इस चिकित्सालय को एम्स जैसा बनाया जाए। मेरे पहले भी जो लोग पूर्वांचल के पढ़ते थे उन लोगों के जमाने में भी ये बात उठती थी कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय के चिकित्सा विज्ञान संस्थान को और सर सुंदरलाल चिकित्सालय को एम्स जैसा बनाया जाए। पूरा पूर्वी uttar pradesh, पश्चिमी बिहार, मध्य प्रदेश का रीवा संभाग और झारखंड का गुमला के आसपास का इलाका, करीब 13-14 करोड़ लोगों का इलाज वो अस्पताल करता है, लेकिन किसी सरकार ने ध्यान नहीं दिया।
प्रधानमंत्री जी, पूरा पूरी uttar pradesh आपके प्रति हृदय से आभार व्यक्त करता है। एम्स लाइक इंस्टीट्यूशन आपने बनाया है और आज तेरह चौदह करोड़ लोगों को इलाज की सुविधा मिल रही है। कैंसर एक जानलेवा बीमारी हो गई, कोई हफ्ता नहीं बीतता कि हमारा कोई कार्यकर्ता मुझे सूचित नहीं करता है कि मेरे गांव में मेरे संबंधी को कैंसर हो गया है। बंबई बात करिए, दिल्ली बात करिए, मुंबई बनारस के अंदर रेलवे का कैंसर इंस्टीट्यूट था। सम्माननीय प्रधानमंत्री जी के कारण टाटा मेमोरियल कैंसर इंस्टीट्यूट और भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के सहयोग से बन करके आज वो पूरी तरह से पूर्वी uttar pradesh के कैंसर के मरीजों का सबसे अच्छा और समुचित इलाज कर रहा है। तो ये भी श्रीमान नरेंद्र मोदी के कारण हुआ। मेरे एक मित्र हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में ऑप्थेल्मोलॉजी के प्रोफेसर हैं, डीन ऑफ स्टूडेंट हैं, डॉक्टर एम के सिंह। मैंने उन्हें एक दिन फोन किया, किसी मरीज को दिखाना था। उन्होंने कहा कि साहब मैं बेंगलोर गया था, मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन था, वहां से अभी आकर के बाबतपुर हवाई अड्डे पर उतरा हूं, जा रहा हूं अपने घर, तो मुझे लग नहीं रहा कि मैं बनारस आया, मुझे लग रहा है कि बेंगलोर से अच्छा एलिवेटेड रोड आज बनारस में, गाजीपुर में, पूर्वांचल में दिख रहा है। तो इसका भी श्रेय सम्माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार को जाता है। मित्रों, मैं कहना चाहता हूं, मित्रों मैं कहना चाहता हूं, साढ़े चार वर्षों में मैं चुनौती और जिम्मेदारी से बात कहना चाहता हूं, भारत सरकार, uttar pradesh सरकार ने मिलकर के जितना पैसा पूर्वी uttar pradesh और गाजीपुर में पिछले पचास वर्षों में लगाया है, उससे ज्यादा पैसा श्रीमान नरेंद्र मोदी और आदरणीय yogi adityanath जी की सरकार ने आज पूरी uttar pradesh में खर्च किया। हर जिले में, चाहे आजमगढ़ हो, मऊ हो, बलिया हो, जौनपुर हो, हर जगह चार लेन की सड़क बन रही है। स्टेशनों की बात अगर मैं करूं, मैं पहले भी लोकसभा का सदस्य था आपके सहयोग आशीर्वाद से, श्रद्धेय वाजपेयी जी प्रधानमंत्री, मैंने कभी सोचा नहीं था कि ऐसा दिन आएगा कि गाजीपुर से रेलगाड़ी चलने लगेगी, लेकिन आज जहां जाना हो वहीं के लिए गाड़ी, बलिया जाना है तो गाड़ी, मऊ जाना है तो गाड़ी, जौनपुर जाना है तो गाड़ी, बनारस जाना है तो गाड़ी, इलाहाबाद जाना है तो गाड़ी, लखनऊ जाना है तो गाड़ी, दिल्ली जाना है तो गाड़ी, बंबई जाना है तो गाड़ी, और जय माता दी करने वैष्णो देवी जाना है तो गाड़ी। मैं समझता हूं कि ये साढ़े चार वर्षों का परिवर्तन इस बात की गवाही देता है कि सबका साथ सबका विकास ये केवल नारा नहीं था, इसको भारतीय जनता पार्टी और सम्माननीय प्रधानमंत्री जी ने जमीन पर उतारने का काम किया है। और मित्रों, मैं एक बात कहना चाहता हूं, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, प्रधानमंत्री जी आपने जो काम किया, मैं गुनाहूं, समय मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं, पूरा पूर्वांचल आपका ऋणी है। और ये मैं गांव में जाता हूं, गरीब से गरीब आदमी जब ये कहता है कि आज मेरा आवास, मेरे घर की बिजली, मेरी रसोई गैस, पांच लाख के आयुष्मान भारत के अंदर मिलने वाले चिकित्सा की सुविधा, ये सब आपके कारण मिला। लेकिन एक गड़बड़ आपने कर दिया, आपने जो भाषण कर दिया कि न खाएंगे न खाने देंगे, ये कई लोगों को अच्छा नहीं लगा।
और जो लोग इसके आदी थे वो सब मिल रहे हैं, कह रहे हैं कि मोदी जी को नहीं आने देना है। मित्रों, मैं आपसे कहना चाहता हूं, हाथ उठाकर जोर से कहिए कि चौदह में जितनी सीटें भाजपा की थी उससे ज्यादा सीटें इस बार पूर्वी uttar pradesh से आएंगी या नहीं आएंगी। प्रधानमंत्री जी को विश्वास दिलाइए कि आज भारतीय जनता पार्टी की ताकत दो हज़ार चौदह से भी बड़ी है, तो आपके अच्छे कामों के कारण बढ़ी है। और हम पार्टी के सभी कार्यकर्ता आपको भरोसा देना चाहते हैं कि दो हज़ार उन्नीस में दो हज़ार चौदह से ज्यादा सीटें लेकर के भारतीय जनता पार्टी इधर आएगी। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय भारत।